हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग के बारे में और आपकी इन्वेस्टमेंट और प्रोटेक्शन से जुड़ी हुई सभी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे उन सभी प्रॉब्लम्स का बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन आपको देने की। देखिए, एज अ इन्वेस्टर आपको चाहिए एक ऐसा इन्वेस्टमेंट जिसमें हाई रिटर्न्स हो, लो रिस्क हो, हाई लिक्विडिटी हो और साथ में हो आपकी फैमिली का प्रोटेक्शन। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इतना परफेक्ट कोई भी प्रोडक्ट आज मार्केट में अवेलेबल नहीं है। लेकिन हमारे पास बहुत तरह के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आज मार्केट में अवेलेबल हैं और अपने फाइनेंशियल प्लानर की मदद से हम अपने लिए इन सभी प्रोडक्ट का एक बुके तैयार करा सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट और प्रोटेक्शन से जुड़ी हुई सभी रिक्वायरमेंट को बड़ी ही आसानी से पूरा कर सकते हैं। लेकिन ये बुके तैयार करने में हमारे आगे जो एक प्रॉब्लम आती है, जो हम में से हर कोई फेस करता है, वो है हमारा फियर। ये फियर कई तरह के हो सकते हैं। Fear of premium payment, fear of liquidity, fear of loss या फिर fear of our family protection. और इन सभी फियर की जो सबसे बड़ी एक वजह है वो है fear of loss of income. जी दोस्तों, हम में से हर कोई या तो जॉब करता है या फिर एक बिजनेस करता है और हमें हमेशा डर लगा रहता है कि अगर हमारी जॉब चली जाए या हमारा बिजनेस किसी तरह से बंद हो जाए तो यहाँ से आने वाली रेगुलर income हमें नहीं मिल पाएगी और उस केस में हम अपनी पॉलिसीज़ के प्रीमियम कहाँ से पे करेंगे। फियर ऑफ प्रीमियम पेमेंट। हमारी घर खर्च के लिए हमें पैसा रेगुलर कहाँ से आएगा, फियर ऑफ लिक्विडिटी। अगर मेरा लगाया हुआ पैसा भी डूब गया और मेरी income भी बंद हो गई तो मेरी फैमिली का क्या होगा, फियर ऑफ लॉस। और अगर हम बात करें फैमिली प्रोटेक्शन की तो भी देखिए, एक इंसान के रहने या ना रहने से फैमिली को कोई फाइनेंशियल लॉस नहीं होता। फैमिली को फाइनेंशियल लॉस होता है जब उस इंसान को आने वाली income बंद हो जाती है। So in nutshell, fear of loss of income हमारी फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए बिगेस्ट प्रॉब्लम है और आपकी इसी प्रॉब्लम को समझते हुए पीएनबी मेटलाइफ ने अपने newly launched and amazing product Centurion plan में आपको आपकी इस प्रॉब्लम का कंप्लीट सॉल्यूशन देने की कोशिश की है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट आपकी इस प्रॉब्लम को किस हद तक सॉल्व कर पाता है ये तो आप खुद डिसाइड करेंगे इस प्रोडक्ट के सभी फीचर्स और बेनिफिट्स को जान लेने के बाद। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप हमारी वीडियो में बिल्कुल एंड तक बने रहें। दोस्तों, मैं एक सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर हूं और मेरी company Kakran insurance marketing private limited Bharat के लगभग सभी स्टेट्स में life insurance, health insurance और जनरल इंश्योरेंस जैसी सर्विसेज प्रोवाइड कराती है। ये वीडियो देखने के बाद अगर आप मन बनाते हैं ये प्रोडक्ट अपने लिए परचेज़ करने का या कोई और इंश्योरेंस पॉलिसी आप परचेज़ करना चाहते हैं या आप मुझसे एक पेड कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर nine eight one zero two double four double one eight पर और बुक कर सकते हैं मेरे साथ एक ऑनलाइन अपॉइंटमेंट। तो आइए शुरू करते हैं। This is me Dharam Vir Singh and you are watching आपके फ़ायदे की बात।
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
सो मेटलाइफ के सेंचुरियन प्लान का नाम सेंचुरियन इसलिए रखा गया है क्योंकि इसकी मदद से आप न सिर्फ अपने 100 ईयर्स तक की एज को प्रोटेक्ट कर पाते हैं बल्कि अपने लिए एक लाइफ लॉन्ग इनकम भी जनरेट कर पाते हैं। दोस्तों, यहाँ पे लाइफ लॉन्ग इनकम से हमारा मतलब है एक ऐसी इनकम जो आपकी 100 ईयर्स की एज तक आपको रेगुलर मिलती है। इस प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते वक्त आपके सभी तरह के फियर्स को ध्यान में रखा गया है। जैसे आपके फियर ऑफ प्रीमियम पेमेंट को ध्यान में रखते हुए आपको पॉलिसी में मल्टीपल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शंस प्रोवाइड किए गए हैं, जैसे 5 साल, 10 साल, 12 साल या 15 साल। आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से कोई भी एक प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी लिक्विडिटी को ध्यान में रखते हुए पॉलिसी में सुपर इनकम जैसा ऑप्शन दिया गया है, जिसकी मदद से आप अपनी प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान भी इस प्रोडक्ट से इनकम जनरेट कर पाते हैं। ये इनकम आपको किस फॉर्म में आएगी ये आप डिसाइड करते हैं। पॉलिसी में मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या एनुअल मोड का ऑप्शन दिया गया है। अगर आप मंथली मोड चूज़ करते हैं तो पॉलिसी के इंसेप्शन डेट के पहले महीने से ये इनकम आपको मिलना शुरू हो जाती है। अगर आपने एनुअल ऑप्शन चूज़ किया है तो हर पॉलिसी एनिवर्सरी पे ये इनकम आपको मिलती है। अब ये इनकम आप मंथली या एनुअल मोड पे लेना चाहते हैं तो लें, अदरवाइज़ आपको ऑप्शन दिया जाता है आप अपनी इनकम को री इन्वेस्ट कर सकते हैं और कभी भी ज़रूरत पड़ने पे पॉलिसी से एक लमसम अमाउंट विड्रॉ कर पाते हैं। आपकी लिक्विडिटी को ध्यान में रखते हुए पॉलिसी में पार्शियल विड्रॉल या फुल विड्रॉल जैसा ऑप्शन भी दिया गया है और पूरे पॉलिसी टेन्योर के दौरान कभी भी ज़रूरत पड़ने पे कितना भी पैसा आप अपनी पॉलिसी से विड्रॉ करा पाते हैं। और आपके third fear, fear of loss को ध्यान में रखते हुए पॉलिसी में किए जाने वाले सभी इन्वेस्टमेंट या तो डेट इंस्ट्रूमेंट्स या एफडीज या गवर्नमेंट बॉन्ड्स में किए जाते हैं, जिसकी वजह से इस पॉलिसी में लॉस होने के कोई भी चांसेस आपको नहीं होते। और वैसे भी किसी भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में किया जाने वाला इन्वेस्टमेंट सबसे ज़्यादा सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट कंसिडर किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, आपकी फैमिली की प्रोटेक्शन को ध्यान में रखते हुए आपकी लाइफ को 100 इयर्स के लिए इस पॉलिसी में प्रोटेक्ट किया गया है और पॉलिसी में दिए जाने वाले फैमिली केयर ऑप्शन की मदद से आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप अपने नॉमिनी को ट्रिपल बेनिफिट इस पॉलिसी में दिलवा सकते हैं। देखिए ये फीचर कैसे काम करता है। सपोज कीजिए आपने फैमिली केयर ऑप्शन ऑप्ट किया है और प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान अगर आपके साथ कोई मिसहैपनिंग हो जाती है तो आपके नॉमिनी को आगे के कोई भी प्रीमियम पॉलिसी में पे करने की ज़रूरत नहीं होती। ये सारे के सारे प्रीमियम आपकी इंश्योरेंस कंपनी आपके लिए पे करती है और आपके नॉमिनी को पॉलिसी में मिलने वाले डेथ बेनिफिट के साथ-साथ पॉलिसी के सभी सर्वाइवल बेनिफिट्स भी पे किए जाते हैं। और अब समझते हैं ये प्लान काम कैसे करता है। देखिए सेंचुरी प्लान में आपको तीन डिफरेंट ऑप्शंस दिए गए हैं, super income option, smart income option और फ्यूचर इनकम ऑप्शन। अगर आप इमीडिएट इनकम बनवाना चाहते हैं तो आप सुपर इनकम ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इमीडिएट इनकम तो चाहिए लेकिन इंक्रीजिंग मोड पे चाहिए, यानी कि आपकी इनकम एवरी 15 ईयर में रिवाइज होती रहे, तो उस केस में आपको स्मार्ट इनकम ऑप्शन चूज करना होता है। और अगर आप अपनी रिटायरमेंट प्लान कर रहे हैं या आप प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान कोई इनकम इस प्लान से जनरेट नहीं करना चाहते तो उस केस में आप फ्यूचर इनकम ऑप्शन चूज कर सकते हैं। अब इन तीनों ही ऑप्शंस में आपको क्या सर्वाइवल बेनिफिट मिलते हैं, आपको क्या मैच्योरिटी आती है और किसी मिसहैपनिंग के केस में आपके नॉमिनी को क्या डेथ बेनिफिट मिल पाता है, ये डिटेल में एक एग्जाम्पल के साथ समझने के लिए मैं आपको लेके चलता हूं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। ओके, तो अभी बात करते हैं कि सेंचुरी प्लान कैसे काम करता है, राइट। देखिए प्रोडक्ट में हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं। इन तीनों ऑप्शंस में हम सबसे पहले बात करेंगे सुपर इनकम ऑप्शन की, राइट। तो यहाँ पे हमने एक एग्जाम्पल लिया है जिसमें मिस्टर संतोष हैं जिनकी एज थर्टी ईयर्स है, प्रीमियम पेमेंट टर्म उन्होंने चूज़ किया है ट्वेल्व ईयर्स और प्रीमियम देना डिसाइड किया है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, राइट। और अपनी हंड्रेड ईयर्स तक की एज को उन्होंने इस प्लान में कवर किया है। देखिए प्लान में आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपनी एट्टी ईयर्स अस्सी साल तक की एज को इसमें कवर कर सकते हैं या फिर आप अपनी हंड्रेड ईयर्स तक की एज को इसमें कवर कर पाते हैं। इस एग्जाम्पल में हमने हंड्रेड ईयर्स तक का पॉलिसी टर्म लिया है, राइट। ओके, अब इसमें देखिए इस प्रोडक्ट में आपको बेसिकली तीनों चीज़ें मिलती हैं। इस ऑप्शन में आपको सबसे पहले मिलता है सर्वाइवल बेनिफिट, राइट। दूसरा आपको मिलेगा मैच्योरिटी बेनिफिट जो आपको मैच्योरिटी के टाइम पे मिलेगा, और तीसरा in case of any mishappening आपके नॉमिनी को एक बेनिफिट दिया जाता है, राइट। तीनों को डिटेल में समझ लेते हैं।
तो यहाँ पे अब देखिए आपका सबसे पहले इसमें आपको मिलता है गारंटीड कैश बोनस। ये गारंटीड कैश बोनस आपको आता है आपकी प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान, उसके बाद नहीं आएगा। केवल जितने टाइम तक आप प्रीमियम पे करेंगे, जैसे यहाँ पे 12 साल प्रीमियम पेमेंट टर्म है तो 12 साल तक ये गारंटीड कैश बोनस कस्टमर को मिलने वाला है। अब ये अमाउंट कितना होगा, ये होगा basically 10% of your annual premium, यानी कि यहाँ पे प्रीमियम है पचास हज़ार रुपये, तो पाँच हज़ार रुपये आपको एनुअली ये बोनस आएगा, यानी कि 12 साल में साठ हज़ार रुपये ये बोनस आप रिसीव करते हैं। ठीक है, इसके साथ प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान आपको गारंटीड कैश बोनस के अलावा कैश बोनस भी मिलता है, राइट। अब ये कैश बोनस कितना होगा, बेसिकली ये डिपेंड करता है कि आपकी कंपनी ने ये बोनस कितना डिक्लेयर किया है, राइट। अगर हम बात करें पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड की, तो केवल PNB MetLife नहीं बल्कि ज़्यादातर इंश्योरेंस कंपनीज 8% के आसपास ये बोनस डिक्लेयर करती हैं, राइट। तो हमने भी यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए 8% कंसिडर किया है और 8% के हिसाब से ये बोनस आपको सात हज़ार नौ सौ पचास रुपये रिसीव होता है और ये बोनस भी आपको आपकी पूरी प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान मिलने वाला है, यानी कि पिचानवे हज़ार चार सौ रुपये आपको इस बोनस के थ्रू मिलते हैं, राइट। अब ये हुई बात प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान आप इनकम क्या आती है, राइट। तो ये दोनों अमाउंट आपको मिलने वाले हैं। अब जब आपकी प्रीमियम पेमेंट टर्म ख़त्म हो जाती है उस टाइम से लेके, यानी कि बारहवें साल से लेके और आपकी 100 साल की एज तक कंपनी आपको एक कैश बोनस भी देती है, राइट। तो यहाँ पे 8% का अगेन हमने कैलकुलेट किया है और इसमें आपका कैश बोनस बनता है पच्चीस हज़ार नौ सौ रुपये, राइट। अट्ठावन, आने वाले अट्ठावन साल तक ये बोनस आपको आएगा, यानी कि पंद्रह लाख दो हज़ार दो सौ रुपये आपको ये बोनस आएगा। तो ये तीनों अमाउंट जो टोटल है ये आपका हो जाता है पॉलिसी में सर्वाइवल बेनिफिट, राइट। इसके अलावा आपको मैच्योरिटी बेनिफिट के तौर पे यहाँ पे एक बड़ा अमाउंट आपको मैच्योरिटी टाइम पे दिया जाता है, जो होता है बेसिकली आपका टर्मिनल बोनस और आपका पॉलिसी का सम एश्योर्ड। तो यहाँ पे आपका टर्मिनल बोनस जो हंड्रेड ईयर में बेसिकली कैलकुलेट होगा वो अमाउंट आपका बनेगा तकरीबन एक करोड़ बारह लाख पिचासी हज़ार रुपये, राइट। तो ये आपको मैच्योरिटी पे मिलेगा और इसी के साथ आपको एक दूसरा अमाउंट दिया जाता है छः लाख रुपए। तो ये जब आप पॉलिसी परचेज करते हैं तभी डिसाइड हो जाता है कि पॉलिसी में आपका सम एश्योर्ड क्या है, तो छः लाख रुपए ये। तो अगर ये सारे बेनिफिट आप देखते हैं तो पॉलिसी में मैच्योरिटी पे आपको तकरीबन एक करोड़ पैंतीस लाख बयालीस बयास बयालीस हज़ार छः सौ रुपये, राइट। तो यहाँ पे आपने टोटल प्रीमियम पे किया पचास हज़ार रुपये बारह साल के लिए, यानी कि छः लाख रुपये, और उसके रिटर्न में आपको अमाउंट इन हैंड आता है एक करोड़ पैंतीस लाख बयालीस हज़ार छः सौ रुपये, राइट। तो ये सारी बात हुई सर्वाइवल और मैच्योरिटी बेनिफिट की।
अब आप सपोज कीजिए, भगवान ना करे, अगर life to be insured person के साथ कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, राइट, तो उस केस में कंपनी ने यहाँ पे एक मिनिमम गारंटी आपको दी हुई है कि जितने भी प्रीमियम आपने पे किए हैं पॉलिसी में, कम से कम उसका 105% कंपनी आपको ज़रूर रिटर्न करेगी, राइट। तो यहाँ पे इस केस में देखिए दो तरीके से मैं आपको बताता हूँ। एक कि आपने फैमिली केयर ऑप्शन लिया हुआ है, राइट, इसमें आपको एक ऑप्शन मिलता है कि आप फैमिली केयर बेनिफिट ले सकते हैं। एक ये भी ऑप्शन है कि आप फैमिली केयर बेनिफिट ना लें, राइट। तो अगर आप फैमिली केयर बेनिफिट नहीं लेते हैं तो उस केस में आपको क्या मिलेगा पॉलिसी में, देखिए उस केस में आपको छः लाख तीस हज़ार रुपये का सम एश्योर्ड आपको इसमें हाथ में आएगा और पच्चीस हज़ार नौ सौ रुपये का एक बोनस। देखिए पॉलिसी में जितने बेनिफिट आपने ले लिए बारह साल प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान, आपने सारा जो भी आपको एनुअल इनकम आई वो इसके अलग है, लेकिन जब डेथ होगी at the time of death आपके नॉमिनी को छः लाख तीस हज़ार रुपये का सम एश्योर्ड और पच्चीस हज़ार नौ सौ रुपये का बोनस अलग से पे कर दिया जाएगा और पॉलिसी आपकी क्लोज हो जाएगी, राइट। अब यहीं पे अगर आपने फैमिली केयर बेनिफिट लिया हुआ है तब क्या मिलेगा, तो फिर आपके नॉमिनी को ये पच्चीस हज़ार नौ सौ भी मिलेगा, छः लाख तीस हज़ार रुपये भी मिलेंगे और ऊपर आपने जो ये सारे के सारे सर्वाइवल बेनिफिट देखे हैं, ये सारे के सारे सर्वाइवल बेनिफिट यानी कि एक करोड़ पैंतीस लाख बयालीस हज़ार छः सौ रुपये भी आपके नॉमिनी को मिलने वाला है। तो यानी कि फैमिली केयर ऑप्शन के साथ आपके नॉमिनी को ट्रिपल बेनिफिट मिल जाता है, राइट। तो दोस्तों ये हमने बात की यहाँ पे सुपर इनकम ऑप्शन की। अब इसी तरीके से हम डिटेल में समझ लेते हैं हमारे सेकंड यानी कि स्मार्ट इनकम ऑप्शन को, राइट। अब देखिए स्मार्ट इनकम ऑप्शन में क्या है, अगेन इसमें भी आपको सर्वाइवल बेनिफिट, मैच्योरिटी बेनिफिट और डेथ बेनिफिट मिलता है, राइट। अब सर्वाइवल बेनिफिट में देखिए यहाँ पे किस तरीके से मिलता है, यहाँ पे हमें सर्वाइवल बेनिफिट के नाम पे मिलता है कैश बोनस। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसमें आपको जो इनकम है वो इमीडिएटली आपकी शुरू हो जाती है, जैसे ही आप पॉलिसी परचेज करते हैं आपकी इनकम शुरू हो जाती है और ये इनकम एवरी फिफ्टीन ईयर में इंक्रीज होती चली जाती है, राइट। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसे ही आपने पॉलिसी ली पहले पंद्रह साल आपको कैश बोनस आएगा और ये कैश बोनस आपको आएगा चौदह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये एनुअली, राइट। और क्योंकि आपकी प्रीमियम पेमेंट टर्म भी यहाँ पे पंद्रह साल है तो यहाँ पे आपको आएगा दो लाख अट्ठारह हज़ार दो सौ पचास रुपये का कैश बोनस पहले पंद्रह साल में, ठीक है। उसके बाद सेकंड फिफ्टीन ईयर में आपको आएगा सत्रह हज़ार चार सौ साठ रुपये, राइट। यानी कि दो पंद्रह साल में आपको ये बोनस मिलेगा, मतलब ये ये अमाउंट आपको मिला फर्स्ट फिफ्टीन ईयर्स में। यानी कि अगर आपने आज पॉलिसी परचेज की है तो अब से नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर तक आपको चौदह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये की पेमेंट आएगी और उसके बाद सोलहवें साल से लेके इकतीसवें साल तीसवें साल तक आपको सत्रह हज़ार चार सौ साठ रुपये की पेमेंट आएगी और उसके बाद नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर तक आपको बीस हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये पर एनम पेमेंट आएगी और फोर्टी सिक्स ईयर से लेके सिक्सटी ईयर की एज तक आपको मिलने वाले हैं बाईस हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये, राइट। और उसके बाद में सिक्सटी वन से लेके सेवेंटी ईयर की एज तक आपको मिलने वाले हैं twenty four thousand seven hundred and thirty five rupees per annum. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो कि हर पंद्रह साल में आपको आने वाली इनकम का अमाउंट रिवाइज होता चला जाता है, राइट। तो ये आपका सारा है इस पॉलिसी में survival benefit smart income option में, राइट। इसके अलावा आपको पॉलिसी में मैच्योरिटी बेनिफिट भी आता है, यानी कि जब आपकी पॉलिसी मैच्योर होगी तो फिर वहाँ पे आपको सम एश्योर्ड के नाम पे पाँच लाख रुपए कंपनी पे करेगी और टर्मिनल बोनस के नाम पे ninety seven lakh twenty thousand rupees आपको पे किया जाता है। अब अगर हम बात करें कि टोटल बेनिफिट पॉलिसी में हमें कितना आया तो एक करोड़ पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ पिचहत्तर रुपये आपका टोटल पॉलिसी में सर्वाइवल और मैच्योरिटी बेनिफिट आपको आ जाता है, राइट। अब इसमें बात करें गारंटीड डेथ बेनिफिट हमें क्या होगा, तो देखिए अगेन यहाँ पे भी दोनों तरीके से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपने फैमिली केयर ऑप्शन नहीं लिया है तो आपको पाँच लाख सतासी हज़ार पाँच सौ रुपये एज अ सम एश्योर्ड आपको डेथ पे मिलेगा और चौदह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का एक बोनस। इसके अलावा जो इनकम आपको ऑलरेडी आ चुकी वो आपकी आपको ऑलरेडी मिल चुकी है, राइट। लेकिन अगर आपने फैमिली केयर ऑप्शन लिया है तो इस बेनिफिट के साथ साथ आपको सारे के सारे सर्वाइवल बेनिफिट भी पॉलिसी में मिलते हैं, राइट। अब हम बात करते हैं पॉलिसी के तीसरे ऑप्शन की। तो देखिए तीसरा ऑप्शन बेसिकली हम ऑप्ट करते हैं जब आ, हमें पॉलिसी में रिटायरमेंट बेनिफिट लेना होता है या हम प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान कोई भी इनकम यहाँ से नहीं लेना चाहते, राइट। तो देखिए यहाँ पे हमने एग्जाम्पल जो लिया है इसमें मिस्टर सचिन है जिनकी एज 45 साल है, प्रीमियम पेमेंट टर्म है यहाँ पे 10 साल और प्रीमियम देना इन्होंने डिसाइड किया एक लाख रुपए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये तीनों बेनिफिट हमें कैसे आएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे समझ लेते हैं सर्वाइवल बेनिफिट हमें क्या आने वाला है। तो देखिए सर्वाइवल बेनिफिट में हमें यहाँ पे सबसे पहले मिलेगा guaranteed cash business cash bonus, sorry, right. अब यहाँ पे गारंटीड कैश बोनस हमें प्रीमियम पेमेंट टर्म के दौरान नहीं आएगा। प्रीमियम पेमेंट टर्म जो कि 10 साल है तो यहाँ पे 11वें साल से हमें ये बोनस मिलना शुरू हो जाएगा, राइट। और ये बोनस हमें यहाँ पे मिलने वाला है तीस हज़ार रुपये साल का, राइट। यानी कि अगले, और ये बोनस हमें अगले 30 साल तक मिलता है रेगुलर, ठीक है, यानी कि फिक्स्ड इनकम टेन्योर तक, जो कि इसमें 30 ईयर्स हैं, हमें ये बोनस आएगा, यानी कि 9 लाख रुपए हमें यहाँ पे गारंटीड कैश बोनस के तौर पे मिलने वाला है। इसके अलावा हमें मिलेगा दूसरा अमाउंट जो प्रीमियम पेमेंट टर्म खत्म होने के तुरंत बाद हमें मिलना शुरू हो जाएगा गारंटीड कैश बोनस के अलावा, राइट। वो है आठ हज़ार तीन रुपये। आठ हज़ार तीन रुपये ये हमें तीस सालों तक रेगुलर मिलेंगे, यानी कि दो लाख चालीस हज़ार रुपये हमें फिक्स्ड इनकम पे आउट आता है यहाँ से, ठीक है। ये हो गया हमारा सर्वाइवल बेनिफिट। इसके अलावा एक तीसरा अमाउंट आपको आता है सर्वाइवल बेनिफिट में, यानी कि पॉलिसी टर्म खत्म होने के तीस साल बाद तक तो हमें ये दोनों बेनिफिट आएंगे, और उसके बाद मैच्योरिटी डेट तक हमें मिलेगा कैश बोनस, और यहाँ पे ये कैश बोनस का अमाउंट होगा छियासठ हज़ार आठ सौ पचास रुपये पर एनम, राइट। तो छियासठ हज़ार, सॉरी, आपको बेसिकली ये तीनों अमाउंट तीस साल तक आने वाले हैं। तो यानी कि ये जो आपका तीसरा अमाउंट है ये भी आपके प्रीमियम पेमेंट टर्म के तुरंत बाद आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो यानी कि आपको प्रीमियम पेमेंट टर्म के बाद आने वाले तीस सालों तक ये तीनों अमाउंट तीस हज़ार, आठ हज़ार और छियासठ हज़ार आठ सौ पचास, ये तीनों अमाउंट आपको आने वाले तीस साल तक मिलने वाले हैं, राइट। अब जब आपका ये तीस साल का टेन्योर पूरा हो जाता है उसके बाद आपको एक बोनस आएगा जिसे हम कैश बोनस कहते हैं, cash bonus after fixed income pay out period, यानी कि इन तीस सालों के बाद। तो उसके बाद आपको मैच्योरिटी तक ये अमाउंट आता रहेगा और ये अमाउंट है आपका एक लाख चार हज़ार आठ सौ पचास रुपये पर एनम, यानी कि ग्यारह लाख तिरपन हज़ार तीन सौ पचास रुपये ये आपको आता है, राइट। इसके अलावा जब आपकी पॉलिसी मैच्योर होगी तो मैच्योरिटी के टाइम पे आपको टर्मिनल बोनस भी आएगा और सम एश्योर्ड भी आएगा। तो इस पॉलिसी में आपका टर्मिनल बोनस आपको मिलेगा अट्ठाईस लाख नब्बे हज़ार रुपये और आपका सम एश्योर्ड मिलेगा दस लाख पचास हज़ार रुपये, राइट। तो अब टोटल मैच्योरिटी बेनिफिट और टोटल सर्वाइवल बेनिफिट आपको दोस्तों आने वाला है इस पॉलिसी से बयासी लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये। तो यानी कि पूरे पॉलिसी टेन्योर के दौरान अगर आप एकदम फिट एंड फाइन रहते हैं तो आपने पे किए थे दस लाख रुपए, एक लाख रुपए दस साल तक आपने प्रीमियम पे किया और दस लाख के अगेंस्ट आपको अर्न होते हैं यहाँ पे eighty two lakh and thirty eight thousand rupees, right. इसके अलावा in case of any mishappening आपकी फैमिली को आता है डेथ बेनिफिट, और ये डेथ बेनिफिट आपको क्या आने वाला है यहाँ पे आपकी फैमिली में नॉमिनी को दस लाख पैंसठ हज़ार रुपये मिलेगा गारंटीड सम एश्योर्ड और साथ में तीन लाख रुपए बोनस, यानी कि लगभग तेरह लाख पैंसठ हज़ार रुपये आपकी फैमिली को यहाँ पे डेथ बेनिफिट आएगा। हाँ, अगेन यहाँ पे भी अगर फैमिली केयर ऑप्शन आपने ऑप्ट किया है तो फिर ये तेरह लाख पैंसठ हज़ार के साथ साथ आपको ये सारे के सारे सर्वाइवल बेनिफिट यानी कि लगभग बयासी लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये आपको एज ए सर्वाइवल बेनिफिट भी आपकी फैमिली को रिसीव होता है। Okay, and this was all about century plan. I hope आपको ये प्रोडक्ट बहुत ही पसंद आया होगा और अगर आप मन बना रहे हैं ये प्रोडक्ट अपने लिए परचेज करने के लिए तो आपके स्क्रीन पे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और बुक कर सकते हैं मेरे साथ एक ऑनलाइन अपॉइंटमेंट। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि हमारी वीडियोस में काफ़ी इंपॉर्टेंट कंटेंट हम एक सिंपल फॉर्मेट में आपके साथ शेयर कर पाते हैं तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें और हाँ, अगर आप हमारे चैनल के नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्रेस करें उसके साथ में लगे bell icon को, ताकि हमारी सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बराबर मिलती रहें। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके किसी और फ़ायदे की बात के साथ। Till then, take care.